Mumbai के goregaon से एक दिलचस्प मामला सामने आया है, जहां पर मुंबई पुलिस ने एक चूहे के पास से 10 तोला सोना बरामद किया है। जी हां, ये सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन ये सच है। दरअसल यह मामला तब संज्ञान में आया जब goregaon पूर्व के वायके नगर में स्थित गोकुलधाम कॉम्प्लेक्स में रहने वाली 50 वर्षीय सुंदरी नामक महिला ने इस बात की जानकारी दिंडोशी पुलिस को दी। पीड़िता अनुसार वह घर से 10 तोला सोना लेकर अपनी बेटी की शादी का कर्ज चुकाने के लिए सोने को बैंक में गिरवी रखने जा रही थी। तभी उसे रास्ते में एक भिखारी महिला अपने बच्चे के साथ मिली, जिसके बाद पीड़िता ने अपने पास में रखे हुए वड़ा पाव की थैली भिखारी महिला को दे दी। पीड़ित महिला जब बैंक पहुंची तो उसे याद आया कि अरे गहने तो उसी वड़ा पाव की थैली में थे। पीड़ित महिला तुरंत उस जगह पर पहुंची जहां पर उसे भिखारी महिला मिली थी। चूंकि भिखारी महिला अब वहां से जा चुकी थी, इसीलिए पीड़िता ने इस बात की जानकारी तुरंत दिंडोशी पुलिस को दी। पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए आसपास के सीसीटीवी कैमरे की फुटेज को खंगालना शुरू किया और गरीब महिला की तलाश की। जब गरीब महिला से पूछताछ की गई तो पुलिस को पता चला कि महिला ने वो थैली कचरे के ढेर में फेंक दी है, क्योंकि उसमें जो वड़ा पाव था वह सूखा था और खाने के योग्य नहीं था। पुलिस ने जब जांच आगे बढ़ाई तो उन्हें कचरे के ढेर से थोड़ी ही दूर पर एक और सीसीटीवी कैमरा मिला, जिसके बाद पुलिस ने जब सीसीटीवी फुटेज को खंगाला तो उन्होंने पाया कि एक चूहा उस थैली को लेकर पास ही के नाले में चला गया है। जिसके बाद पुलिस ने नाले में चूहे के पास से 10 तोला सोना बरामद किया और महिला को सौंप दिया। Mirror Of Truth से Shivani Dubey की रिपोर्ट।
ऐसी ही और नई खबरें देखने के लिए बने रहें हमारे साथ और सब्सक्राइब करें Mirror Of Truth. वीडियो पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें।